प्रिटा का तीसवा उपदेश है अश्वमेव भूकतव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम कि आपने कोई भी कर्म किया हो उसका फल आपको जरूर भूगना पड़ेगा अगर आपने अच्छे कर्म किये हैं तो वो जाने अंजाने में किसी मुश्किल वक्त पे आपको वो अच् कितना ही चुपकर कर्म करें चाहे वो कितना ही चालाकी से कर्म करें लेकिन कहते हैं उस परमात्मा के इश्वर के चारों तरफ कैमरे लगे हुए हैं हमारे एक एक कर्म पर वो प्रकिर्ति वो परमात्मा अपनी द्रिश्टी बनाए रखते हैं हमारे एक एक कदम का हिसाब हो प्रुटा है